आंदोलनकारी किसानों ने bharat bandh का ऐलान किया और सुबह 6 बजे से ही लगातार तस्वीरें सामने आने लगी। अब जो ताजा तस्वीरें हम आपको दिखाने जा रहे हैं, क्योंकि हमारी महा कवरेज लगातार जारी है और उस कवरेज के जरिए आप देख रहे हैं कि जाम में किस तरह से आम लोगों की जिंदगी फंस गई है। रफ्तार पर पूरी तरह से ब्रेक लग गया है। जहां पर 5 से 10 मिनट का वक्त लगता है, वहां घंटों घंटों इंतजार करना पड़ रहा है। हम ये 3 तस्वीरें इस वक्त आपको दिखा रहे हैं और इन 3 तस्वीरों के जरिए आप समझने की कोशिश करिए कि किस तरह से राज्यवार तरीके से ये तमाम तस्वीरें बताने के लिए काफी है कि इंसानों को अपनी जिंदगी इस ट्रैफिक में गुजारनी पड़ रही है। रूट डाइवर्ट किए गए हैं, जगह जगह बैरिकेटिंग है, जो रास्ता जहां से गुजरने से कोई दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है वहां से गुजरना पड़ रहा है, जिसकी वजह से भारी जाम की स्थिति देखिए किस तरह से सामने आ गई है। 10 महीने का वक्त गुजर चुका है। आज इसी के संदर्भ में bharat bandh का आह्वान आंदोलनकारी किसानों ने किया है। बीच का रास्ता निकलता हुआ अभी भी नजर नहीं आ रहा है। हालांकि कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने जरूर कहा कि बातचीत यहां पर होनी चाहिए, लेकिन इस बीच जो ये जाम की तस्वीरें हैं वो बताती है कि आखिर बेकसूर जनता को क्यों आखिर ये सजा मिल रही है, वो सजा जिसकी वो हकदार बिल्कुल नहीं है। क्योंकि बात कोई 1, 2 या 10 दिन की नहीं है, बल्कि 10 दिन से बढ़ते हुए महीनों से गुजरते हुए 10 महीने हो गए हैं और 2 महीने बाद तो साल भर पूरा हो जाएगा। किसान आंदोलन को लेकर बैठकों का दौर शुरू हुआ था, तब कुछ उम्मीद जरूर जगी थी, लेकिन वो सभी बैठकें बेनतीजा रही और जिसके बाद ये तस्वीर सामने आ चुकी है कि दिक्कतें जस की तस है और ये तब तक रहेंगी जब तक कि खुलकर बातचीत दोनों ही पक्षों के जरिए नहीं होगी। क्योंकि किसान लगातार ये कह रहे हैं, किसान नेता ये कह रहे हैं कि हम 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे जब तक कि कृषि कानून को रद्द नहीं कर दिया जाता। लेकिन भुगत कौन रहा है? ये आम जनता भुगत रही है, जिनकी तस्वीरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। मुजफ्फरनगर से हमारे सहयोगी रवि, जयपुर से हमारे सहयोगी भवानी है और हमारे साथ बाकी संवाददाता भी इस वक्त जुड़ेंगे। भवानी, आपकी तरफ रुख करेंगे। जयपुर की तस्वीर क्या कुछ कहानी बयां कर रही है, क्योंकि जो नोएडा से, दिल्ली से, गुड़गांव से, गुरुग्राम से, मुंबई से, अहमदाबाद से जो तस्वीरें सामने आ रही है वो तो जाम में फंसती हुई जिंदगी को बता रही है। क्या दर्द जयपुर की जनता का नजर आता है?
देखिए सबीना, इस वक्त हम खेत के अंदर है, जयपुर के पास बरना गांव है और यहाँ की एक तस्वीर पहले मैं किसानों के पास में हूँ और यहाँ देख किसान अभी इस वक्त कटाई कर रहे हैं, बाजरे की कटाई का काम चल रहा है। आप बताएं सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है हरिनारायण शर्मा।
आप यहाँ पर कटाई में लगे हुए हैं, यहाँ तो bharat bandh चल रहा है, आप नहीं गए बंद के अंदर?
नहीं, बंद कहाँ है? बंद कोई बंद नहीं है। हम तो यहाँ किसान आप सब खेत में काम कर रहे हैं।
तो आपके लिए तो किसान इतना लड़ रहे हैं जयपुर में, यहाँ पर दिल्ली के अंदर।
कोई किसान नेता नहीं है, नेता है वो तो पॉलिटिशियन पार्टियां हैं, वो अपना अपना फंडा बना रही है। वहाँ किसान तो सारे है नहीं कोई, किसान तो यहाँ सारे खेतों में लगे हुए हैं। इस समय फसल कटाई का समय चल रहा है, यहाँ तो 1 मिनट का समय नहीं है किसान को। तो
ये तीनों कृषि कानून है, अब ये क्या मानते हैं कि वो तो इसके विरोध में है ना, तो आप क्या मानते हैं कृषि कानून
ये तीनों कानून है ना, वो किसानों के हित में है।
कैसे हित में है?
एक तो जैसे किसान अपनी माल फसल उपज पैदा करेगा, उसको कहीं भी अपने भाव में मन इच्छा अनुसार बेच सकेगा है। तो ये कानून किसान के हित में हुआ ना हुआ?
अभी आप बाजरे की कटाई कर रहे हैं, इस कानून से ये बताएं कि अगर ये कानून लागू होते हैं तो आपको बाजरे में क्या फायदा होगा?
हाँ, ये बाजरा है, मैं मेरी मर्जी से कहीं भी अपने इच्छा अनुसार मंडी में नहीं ले जाकर के मैं कहीं भी अपनी अच्छे भाव में बेचूंगा।
नहीं, लेकिन किसान जो विरोध कर रहे हैं वो तो ये कह रहे हैं कि अगर कानून लागू हो गया तो आपको दिक्कत आएगी कि जहाँ मंडियों में ले जाएंगे तो वहाँ पर मनमानी होगी।
हाँ, तो वहाँ मंडियों में ले जाने पर तो वहाँ 5-7 आदमी इकट्ठे, वो उनकी एकाग्रता होती है और वो अपना कहने का मतलब एक ही सारों की कम्युनिटी होती है उनकी, और वो भाव अच्छे नहीं लगाते हैं।
नहीं, अगर मंडियाँ खत्म होगी तो आपको नुकसान नहीं होगा?
नहीं नहीं, मंडियाँ खत्म हो जाएगी तो मैं तो ये चाहता हूँ भाई मंडियाँ खत्म हो जाए, बिचौलियों का काम खत्म हो जाए और किसान को पूरी आमद का कीमत मिल जाए।
देखिए ये बात है, हम और किसानों से बात कर लेते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे किसान हैं इस वक्त खेत के अंदर। आप बताएं, आज bharat bandh है और जो लगातार पिछले 10 महीने से मांग हो रही है, लोग धरने पे बैठे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, कह रहे हैं कि तीनों कृषि कानून रद्द होने चाहिए, क्या चाहते हैं आप?
देखो काजदार तो छे धरना पर छे कोने, काजदार तो अपना काम करे छे।
नहीं, वो भी तो काश्तकार ही है जो विरोध कर,
काजदार कौन है तो वह तो काजदार कौन है?
क्यों नहीं मानते उनको काश्तकार आप?
काजदार तो आपका धंधा में ही कौन सरे भी नहीं, जो कड़क रह लो आवड़ वो बैठे लो कहीं आलन धंध कड़े करिया छे तो पीछा दे देर बान तो पीछा दे देर कोई बैठा बेले छे कोई ठाला छे जन काजदार तो कोई धंधा में कौन बन वो
नहीं तो आप ही के लिए तो वो आंदोलन कर रहे हैं। तीनों कानून है उनका विरोध कर रहे हैं। जो केंद्र सरकार ने कानून बनाए हैं वो कह रहे हैं कि ये काले कानून है।
का तो गलत है साहब,
क्या गलत है? कानून गलत है या विरोध करने वाले गलत है?
विरोध करने वाले गलत है, कानून सही है सर, बस फायदा ही फायदा है।
क्या कानून सही है? क्या फायदा होगा कानूनों से?
मागे जैसे जीटे बेचा यहाँ तो खुली छे, जीटे बढ़िया भाव मिले, जीटे बीटे ले जा बेचा माँ खाना।
नहीं, विरोध कर रहे हैं वो किसान तो कह रहे हैं कि कंपनी आपकी जमीनों पर कब्जा कर लेगी।
नहीं नहीं, कौन करे, कांड करे ली कौन करे।
देखिए कि ये किसानों की राय है, विरोध प्रदर्शन चल रहा है, देश भर में चल रहा है, लेकिन किसानों की एक राय ये भी है जो हम सीधे आपको उन तस्वीर खेतों से बता रहे हैं, जो किसान इस वक्त कह रहे हैं कि नहीं, उनकी भी आवाज़ है कि कानून सही है। जी।
बिल्कुल भवानी, यानी इतना तो तय यहाँ पर नजर आता है कि जो किसान यहाँ पर प्रदर्शन करने के लिए या आंदोलन करने के लिए इस वक्त आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं, कह रहे हैं कि पूरा किसान जो संगठन है, जो किसान भाई है, वो हमारे साथ में मौजूद है। लेकिन एक सच ये भी है कि एक हिस्सा वो भी है।